How to fix incoming call issues problem solve Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में इनकमिंग कॉल प्रॉब्लम सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो अगर दोस्तों आपको इनकमिंग कॉल के प्रॉब्लम यहाँ पे हो रहा है, इनकमिंग कॉल रिसीव नहीं हो रहा है, इनकमिंग कॉल के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम, कुछ भी इश्यूज वगैरह हो सकते हैं, तो आप दोस्तों इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। मैं आपको बहुत सारे सॉल्यूशंस बताऊंगा, ठीक है। जितने भी पॉसिबल सॉल्यूशंस है वो सब मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ, तो वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों incoming call issues problem solve कैसे कर सकते हैं। इनकमिंग कॉल इशू को फिक्स करने के लिए, ठीक है, इनकमिंग कॉल प्रॉब्लम यहाँ पे सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले फ़ोन रिस्टार्ट करना होगा। फ़ोन रिस्टार्ट करने के बाद आप चेक करके देखिए प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं हुआ है। अगर सॉल्व होते ठीक है, अगर नहीं होते सिम कार्ड को इजेक्ट और इंसर्ट कीजिए, ठीक है। अपने सिम कार्ड को <clears throat> मोबाइल से बाहर निकाल के उसको री इंसर्ट करके देखिए। अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको नेक्स्ट सॉल्यूशन जाना है। नेक्स्ट आपको करना क्या है, मोबाइल रिचार्ज चेक करना है। अगर इनकमिंग कॉल वगैरह बंद हुआ है तो रिचार्ज कर लेना, ओपन हो जाएगा। साथ ही साथ आपके जो कॉल बेरिंग है उसको चेक करें। फ़ोन सर्विस में जाए, कॉल सेटिंग ओपन करें, calling account, more feature, call barring, उसमें जाके चेक करके देखिए। अगर कॉल बेरिंग दोस्तों यहाँ पे इनेबल्ड है तो उसको डिसेबल करना होगा। सिम वन और सिम टू दोनों के लिए चेक कर लेना। तो ये चेक करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है, और अगर ऑन है ऑफ कर दिया तो आपका प्रॉब्लम इंस्टेंटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो प्ले स्टोर में जाइए, गूगल बाय फ़ोन सर्विस आप इसको सर्च कीजिए। फ़ोन सर्विस सर्च करने के बाद आपको फ़ोन सर्विस अपडेट कर देना है। फ़ोन सर्विस अपडेट करने के बाद दोबारा से रीचेक करके देखिए, अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो जाइए मोबाइल के सेटिंग, स्क्रॉल डाउन करें थोड़ा सा, ऐप्स एंड नोटिफिकेशन पर जाके सी ऑल ऐप्स पर क्लिक करें एंड एंड आपको फाइंड आउट करना है आपका फ़ोन सर्विस। तो आपको स्क्रॉल डाउन करते रहना है, यहाँ पे मिलेगा फ़ोन, उसके बाद जाइए storage and cache, clear storage पर क्लिक करके ओके कर देना। ओके करने के बाद आपको बैक करना है, परमिशन पर जाना है, सारे परमिशन अलाउ कर देना है।
सारे परमिशन अलाउ करने के बाद बैक करना है, मोबाइल को रिस्टार्ट करना है, रीचेक करना करके देखना है, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इनकमिंग कॉल प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। इसके बाद भी दोस्तों अगर प्रॉब्लम आते हैं तो आपको क्या करना है, नेक्स्ट सॉल्यूशन पर जाना है। उसके लिए आपको सेटिंग ओपन करना है, स्क्रॉल डाउन कर लेना है, सिस्टम पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको मिलेगा सिस्टम, ओके, यहाँ पे आपको मिलेगा रीसेट ऑप्शन। तो reset wifi mobile and Bluetooth पर जाइए, अपना सिम सेलेक्ट कीजिए, कहाँ पे प्रॉब्लम है, रीसेट सेटिंग पर क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड भर, भर दीजिए और उसके बाद आपका नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगा। जैसे ही नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगा आप यहाँ पे बैक करें, दोबारा से चेक करके देखें, आपका प्रॉब्लम फिक्स्ड। तो इस तरीके से आप इनकमिंग कॉल प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। इससे अगर कम बन जाते हैं तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो जाइए अपने नेटवर्क प्रॉब्लम सॉल्व कीजिए। उसके लिए आपको सिम में नेटवर्क ओपन करना है, अपना प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप को स्विच करके देखिए between three G, two G, four G के बीच में। उसके बाद अपना सिम पर जाइए, वॉल्ट इनेबल कीजिए, ठीक है, अपना एक्सेस पॉइंट को रीसेट कीजिए, थ्री डॉट्स में क्लिक करके रीसेट टू डिफ़ॉल्ट, और उसके साथ ही साथ आप नेटवर्क ऑपरेटर को खुद ब खुद सेलेक्ट कर सकते हैं ऑटोमेटिकली या फिर मैनुअली आप नेटवर्क को सेलेक्ट करें तो ये सभी दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। एयरप्लेन मोड को इनेबल करके डिसेबल करें तो ये सारे सॉल्यूशन आप एक ही साथ में फॉलो कर सकते हैं नेटवर्क इशू फिक्स करने के लिए। उसके बाद देखिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर अभी भी आपको प्रॉब्लम हो रहा है तो दोस्तों आप अपना डायलर चेंज करके देखिए, ठीक है। डायलर यानी कि आपका जो यहाँ पे फ़ोन सर्विस है उसके जगह पर दोस्तों आप ट्रू कॉलर वगैरह यूज़ करके देखें, काम कर जाएगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आप जो है दोस्तों दूसरा डायलर जो है उसको भी यूज़ करके देख सकते हैं, ठीक है। बाय एनी चांस अगर आपको जो है यहाँ पे अभी भी प्रॉब्लम हो रहा है या फिर आपको वो ऐप यूज़ नहीं करना है ट्रू कॉलर वगैरह, तो आप सेटिंग पर जाके मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेना। सिस्टम पर क्लिक करें, सिस्टम अपडेट, और यहाँ से आप सॉफ्टवेयर अपडेट कर सकते हैं। जैसे ही सॉफ्टवेयर अपडेट होगा आपका प्रॉब्लम भी फिक्स हो जाएगा, ठीक है। तो ये था दोस्तों एक कंप्लीट सॉल्यूशन जो कि आपके इनकमिंग कॉल प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.